जब लगातार काम चलेगा समसदों और विजिटर्स को भी मिडिया के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको ज़रा अगर ठीक कर लिया जाए तो अच्छा होगा और मुझे भी स्वाफ है कि आधर्णिय उप्राश्पति जी और आधर्णिय स्पीकर महोदय की नेतुत्व में उन चीजों की तरफ पूरी तरह निगरानी है और आपसे भी मैं कहूंगा कोई चीज जैसे छोटी मोटी आपके ध्यान में आए तो जरूर आप ध्यान आकरसित करना क्योंकि ये चीज़े जब बनती हैं तो आवश्यक्ता के नुशार बढलाव की भी जरूरत होती है देश ने नकारात्मक्ता को नकारा है मैं लगातार सब्त्र के प्रारंब में विपक्ष के साथियों के साथ हमारी हमारा विचर विमर्ष होता है हमारी मेंटिमुं से चर्चा करती हैं मिलकर के भी सबके सहीयोग के लिए हम हमेशा प्रारफना करते हैं, आगरव करते हैं इस बार भी इस प्रकार के सारी प्रक्रियाँ कर ली गई हैं और आपके माअद्यम से महीं सारवजिनिक खूप से हमेशा हमारे सभी सामसदों से आगर करता हूँ लोक्तंत्र के मंदीर जन आकांग जाओं के लिए विक्सित भारत की नीवत को अधिक मजबूत बनाने के लिए बहत महत्वपुर मंच है मैं सभी मान्य सामसदों से आगर कर रहा हूँ कि वो जादा से जादा तयारी करके आएं सदन में जो भी फिल रखे जाए उस पर गहन चर्चा हो उत्तम से उत्तम सुझाव आएं और उन सुझावों के द्वारा क्योंकि जब एक सामसद सुझाव देता है तो जमीनी अनुभव का उसमें बहुत उत्तम तत्व होता है लेकिन अगर चर्चाई नहीं होती है तो देश उत्तम से मिस करता है उन चीजों को और इसलिए मैं फिर से अगर करता हूँ और अगर मैं बरतमान चुनाओं नतीजों के आधार पर कहूँ तो जो विपक्ष में बैटे वुए साथी है ये उनके लिए गोल्डन ऑपरजुनिटी है इस सत्र में पराजय का गुषा निकालने की जोजना बनाने के बजाये इस पराजय में से सीख करके पिच्छे नौ साल से चलाई गई नकारत मक्ता की प्रवुत्ती को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारत मक्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरफ देखने का दृष्टिकोन बदलेगा उनके लिए नया द्वा खुल सकता है और वो विपश में है तो भी उनको एक अच्छे ड़ाइज दे रहा हूँ कि आईए सकारा पो विश्टार ले करके आईए अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला ले करके आईए हर किसे क्या भविश्टुद्वन है निराज होने की जरूद नहीं है लेकिन किपा करके बहार के पराइजे का गुश्टा सदन में मत उतारना हताशा निराज सा होगी आपके साथियों को आपका दम दिखाने के लिए कुन्दुकुर करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोकतंत्र के इस मंदिर को वो मंच मत मनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुभों के अधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिए विरोध के विरोध का तरीका छोड़िए देश इत्मे सकारात्मक चीजों का साथ दीजिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो महबत बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं करबद्य प्रार्शना करता रहा हूँ कि सदन में सहयोग दीजिए आज मैं राजनितिक जश्रिकोर से भी कहना चाहता हूँ कि आपका भी भला इसमें है कि आप देश को सकारतवक्ता का संदेश के आपकी छभी नफरत की और नकारतवक्ता की बने वो लोकतंतर के लिए अच्छा नहीं है लोकतंतर में विपंश भी इतना ही महत्वकुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्थवान भी होना चाहिए और लोकतंतर की भलाई के लिए मैं फिर से एक बार अपनी ये भावना को प्रकट करता हूँ पेंटी फोटी सेवन अब देश विक्सित होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता समाद के हर वर्ग में ये भाव प्रादा हुआ है कि बस आगे बढ़ना है इस भावना को हमारे सभी मानने साउसत समद आदर करते हुए सदन को उस मजबूती से आगे बढ़ाएं यही मेरी उन्ते प्रार्थना है आप सब को भी साथ हो मेरी बहुत बहुत शुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद